गुड मॉर्निंग टू ऑल, सभी को नमस्कार प्रणाम। स्टार्ट कर रहे हैं model paper five, subject bio science GNM first year, bio science GNM first year, जिसके अंदर प्रीवियस फोर MODEL PAPER के बारे में डिस्कशन किए। आज MODEL PAPER नंबर फाइव के बारे में बात कर रहे हैं। आपने देखा होगा MODEL PAPER के अंदर जितने भी क्वेश्चन हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वहां से ये एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो इसकी प्रैक्टिस करते हैं। एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग सारे सारे इसको पैटर्न को इसमें शामिल किया गया है। देखिए सबसे पहले बात करते हैं, ये मेरे व्हाट्सएप नंबर है जिसमें आपको किसी भी प्रकार का जैसे कंटिन्यूज क्लास करना है, एप्लीकेशन पे पढ़ना है, तो उसके लिए आपको ये मेरे नंबर है। बात करने का टाइम है छः बजे से सात बजे मेरे से कॉल कर सकते हैं। आप लोग मैसेज कर लें, मैसेज में ही मैं आपको जवाब दे दूंगा। और, और कोई एक्स्ट्रा इंक्वायरी है तो आप बात कर सकते हैं छः से सात बजे के बीच में। प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर में जाकर के KP nursing ऐप यहाँ पे डाउनलोड करना है। सारा सारा बुक्स, सारी सारी जो मेरा पीडीएफ है वो सारे सारे वहां पे आपको अवेलेबल मिलेगा, जिसके अंदर आपको एग्जाम पैटर्न के अं-, अंदर जितने भी जो एग्जाम का पैटर्न है उसके अंदर सिस्टमेटिक तरीके से सारे सारे क्वेश्चन के वहां पे पीडीएफ मिलेगा, साथ साथ में उसको वीडियो मिलेगा और साथ साथ में उसका आंसर मिलेंगे। ठीक है, जिसमें आपका सिलेबस के अकॉर्डिंग आपका पढ़ने को मिलेगा। अब देखिएगा, सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। आपने देखा होगा कि MODEL PAPER होता है वो 75 मार्क्स का आता है। एग्जाम पेपर या MODEL PAPER जिसमें 75 मार्क्स का क्वेश्चन रहता है। तो आज 75 मार्क्स के क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले है define the respiration, enlist name of the organ of the respiratory system और draw the diagram of lungs and explain its parts. अब देखिएगा रेस्पिरेटरी सिस्टम ये इम-, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो बच्चों, मैंने आपको हमेशा बता रहा हूं, हर MODEL PAPER के अंदर आ रहा है कि respiratory system, digestive system, cardiovascular system और रीनल सिस्टम, ये चारों तो इंपॉर्टेंट है ही, साथ साथ में आई इंपॉर्टेंट है और सेल इंपॉर्टेंट है। इन चारों के डा-, पांच के जो डायग्राम है बच्चों, पांच छह के, उसको अच्छे से करना है। जब आप डायग्राम बना करके वहां पे एक्सप्लेन करते हैं, समझाते हैं, तो उस कंडीशन में आपके जो नंबर है वो बेटर आएंगे, अच्छे नंबर आते हैं। ठीक है, तो ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो, a short notes any three. तो इनके अंदर तीन के बारे में यहाँ पे चार दिया हुआ है, तो तीन के अंदर क्या लिखना है, शॉर्ट नोट्स लिखना है, जिसके अंदर हार्ट है और मेंस्ट्रुअल साइकिल है और ट्रांसमिशन ऑफ इन्फेक्शन है और स्टोमक है। इनके अंदर शॉर्ट नोट्स के रूप में लिखना है। देखो, आपने एक स्टूडेंट मेरे को बताया था कि ठंडा हो गया क्या?
नहीं नहीं अपने गर्मी से।
अच्छा ठीक है, दे दे मेरे को चाय पी लेता। कहाँ से लाए हो?
वही चौक पर से होता है।
ठंडा हो गया। ममता जी को दिया?
हाँ
चाय पी लेता हूँ बच्चों, आप एहसास कर लें, चाय का क्या कर लें एहसास। ठंडा हो गया, इसमें क्यों लाए हो, पन्नी में ले आते हैं ना। देखिएगा इसके अंदर जो लिखने का तरीका है, जैसे लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं तो तीन से चार पेज भरने हैं लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर, और जो समरी है, शॉर्ट नोट्स है, उसके अंदर एक से दो पेज भरना है, कम से कम दो पेज भरना है बच्चों, इस बात का ध्यान रखें, ठीक है, एक से दो पेज भरना है। तो इस प्रकार से ये है, ये भी पांच पांच नंबर के क्वेश्चन है, five plus five plus five, जिसके अंदर पंद्रह नंबर के ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट है एग्जाम पैटर्न, सही एंड गलत लिखें। एग्जाम पैटर्न है ट्रू एंड फॉल्स के बारे में, exam pattern true and false के बारे में। देखो ये true false match the following, abbreviation, multiple choice question, ये सारे सारे मेरा एप्लीकेशन के अंदर ऑलरेडी दिए हुए हैं। इसके अंदर सारे क्वेश्चन हैं जो आपको मेरे हिसाब से कोई भी क्वेश्चन वहां से बाहर नहीं जाएगा। तो आप प्ले स्टोर में जाकर के मेरा एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड कर लें, ठीक है। अब देखिएगा, blood group A B is an universal recipient, ठीक है ना, ए बी को सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता कहा जाता है। देखो बच्चों, ब्लड ग्रुप का नाम आता है, उस कंडीशन में एक बात याद रखना है कि ब्लड कौन किसको दे सकता है, कौन किससे ले सकता है, यूनिवर्सल डोनर कौन है, यूनिवर्सल रिसिपेंट कौन है, इतनी बेसिक बातें आपको ध्यान रखना है। तो इसमें लिखा हुआ है यूनिवर्सल रिसिपेंट होता है वो होता है A B, A B positive, ठीक है। दूसरा है यूनिवर्सल डोनर, डोनर की बात करते हैं तो ओ नेगेटिव। इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। उमेश इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। Blood group A B is universal recipient, है ना। हाँ, ए बी है वो सार्वभौमिक प्राप्तकर्ता, सभी से ले सकता है। ये क्या हो गया? ये ट्रू हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं, myopia is a disorder of the eye. Myopia है, हाइपरोपिया है, तो ये सब आई के डिसऑर्डर है। ये क्या हो गया? ट्रू हो गया। A cartilage is the hardest, hardest connective tissue, नहीं, ठीक है ना, हार्डेस्ट नहीं होता है, तो ये क्या हो गया? ये फॉल्स हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं, human heart has four chamber. Ji, human heart के अंदर कितने चैम्बर होते हैं? फोर चैम्बर होते हैं। ये क्या हो गया? ट्रू हो गया। अब देखिएगा, मान लीजिए ये हार्ट है, इसके अंदर ये right atrium, right ventricle, left atrium और लेफ्ट वेंट्रिकल, ये ये है जो फोर चैम्बर है, ये फोर चैम्बर। उसी के साथ साथ में जो वाल्व की बात करते हैं, जिसके अंदर एक वाल्व होता है यहाँ पे, एक वाल्व यहाँ पे होता है, एक वाल्व यहाँ पे होता है, एक वाल्व यहाँ पे होता है, एक वाल्व यहाँ पे होते हैं। तो इस प्रकार से फोर चेंबर होंगे और फोर वाल्व होंगे, फोर वाल्व, जिसके अंदर ये दोनों वाल्व होते हैं, जिसको एक तो होता है पल्मोनरी वाल्व और एक होता है एओर्टिक वाल्व। तो ये दोनों वाल्व होते हैं वो सेमी ल्यूनार वाल्व होते हैं। ये जो वाल्व होते हैं सेमी ल्यूनार वाल्व होते हैं। और दूसरा है ये दोनों वाल्व होते हैं, ये जो होते हैं एंट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। ये आपको इस प्रकार से बच्चों आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है। बेसिक बातें हैं, ज्यादा कंफ्यूजन में नहीं होना है। और हार्ट का डायग्राम अच्छे से समझ करके जाएं, एग्जाम के अंदर आएगा बच्चों, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, erythrocyte is a another name of the RBC. RBC का दूसरा नाम क्या है? इरिथ्रोसाइट है। मैंने आपको पढ़ाया था, जिसके अंदर आरबीसी को किस नाम से जानते हैं, डब्ल्यूबीसी को किस नाम से जानते हैं, प्लेटलेट्स को किस नाम से जानते हैं। तो देखिएगा जो आरबीसी है जिसके अंदर इरिथ्रोसाइट, जिसमें ई आर वाई आर लिखा हुआ है, इरिथ्रोसाइट मतलब ये सही है, तो ये क्या हो गया, ये ट्रू हो गया बच्चों। उसके बाद में sulphuric acid is present in the stomach. Stomach के अंदर सल्फ्रिक एसिड नहीं होता है, इस स्टोमक के अंदर तो एचसीएल होता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये फॉल्स हो गया। ये क्या हुआ, फॉल्स हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं, enzyme have, have no function in the body. Enzyme का फंक्शन होता है, ये क्या है, ये फॉल्स हो गया।
नेक्स्ट है human body consist of 300 bones, नहीं, ये क्या हो गया? फॉल्स हो गया। बोन की संख्या तो आप जानते हैं 206 होती है। नेक्स्ट बात करते हैं the study of the tissue is called the histology. हाँ, टिश्यू का स्टडी करते हैं, इस टिश्यू की स्टडी करते हैं जिसको हिस्टोलॉजी के नाम से जाना जाता है, ये सही है। ये क्या है? ट्रू है। नेक्स्ट है a pathogenic micro organism are disease causing organism. शरीर में बीमारी को पैदा करने वाले जीवाणु को पैथोजेनिक जीवाणु कहते हैं। हाँ, सही बोलते हैं। ये क्या है? पैथो जिसमें आता है मतलब डिजीज फैलाने वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म, तो इसका क्या हो गया? ट्रू हो गया। नेक्स्ट एग्जाम पैटर्न आ रहा है, कौन सा आ रहा है? Fill full in the blanks नहीं है, फिल इन the blanks होगा। रिक्त स्थानों को भरे। एक एडल्ट की खोपड़ी में सुचर होते हैं, तो एडल्ट की खोपड़ी के अंदर सुचर के बारे में मैंने प्रीवियस क्लास के अंदर आपको बताया था, जिसके अंदर सभी प्रकार के सुचर के बारे में डिस्क्रिप्शन किया था। तो मेजर जो सुचर होते हैं वो कितने होते हैं? फोर सुचर होते हैं मेजर, ठीक है। उसके अलावा तो छह सात सुचर होते हैं, परंतु मेजर की बात करें तो कितना होता है? फोर होते हैं। नेक्स्ट, श्वेत रक्त कण के द्वारा रोग उत्पादक जीवाणुओं को नष्ट करना करता है किसके द्वारा? फेगोसाइटोसिस। किसके द्वारा? फेगोसाइटोसिस, फेगोसाइटोसिस, फेगोसाइटोसिस के द्वारा क्या होता है कि डब्ल्यूबीसी है वो एक फेगोसाइटोसिस के रूप में कार्य करती है। जैसे ही कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी के अंदर एंट्री होता है तो डब्ल्यूबीसी उसको निगल लेती है, उसको गटक लेती है। फेगोसाइटोसिस के रूप में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उसको क्या कर देते हैं? डिस्ट्रॉय कर देते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, blood is supplied to the heart by. आपने देखा होगा कि हार्ट के अंदर जो ब्लड सप्लाई करते हैं उसकी जो आर्टरी होती है वो कौन सी आर्टरी होगी? Coronary artery, coronary, coronary artery, coronary artery होती है, वो ब्लड सप्लाई करती है हार्ट को। उसके बाद में the name of the cranial nerve at least, मतलब तीन क्रेनियल नर्व है उसका नाम लिखना है। बच्चों मैंने ये भी क्वेश्चन आपको पहले बताया था, जैसे आपने देखा होगा कि तीन क्या आप बारह ही लिख सकते हो ट्रिक के द्वारा। सबसे पहले olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, trigeminal, abducent, facial, abducent, facial, उसके बाद में है ग्लोसोफेरिंजियल, वेस्टिबुलोकोक्लियर और वेगस और असेसरी और हाइपोग्लोसल। तो इस प्रकार से ये आपको कोई भी लिख सकते हैं, olfactory, oculomotor, optic, trochlear, trigeminal, abducent, facial, तीन लिखना है, ठीक है। The two, two main part of the inner ear, एक तो होता है इनर ईयर के अंदर दो पार्ट्स होते हैं, जिसके अंदर देखिएगा सबसे जो पार्ट है पहला है बोनी लेबिरिंथ और दूसरा है मेम्ब्रेन लेबिरिंथ। ये दो पार्ट्स होते हैं इनर ईयर के। Vas deferens is the part of the reproductive, reproductive, reproductive organ है वास डिफरेंस, जिसमें स्पर्म, स्क्रोटम से स्पर्म को जो यूरिन वाले पार्ट तक लाने का काम करता है, ठीक है। उसके बाद में macula lutea situated at the retinal part. Macula lutea होता है, ये आई का पार्ट है जो रेटिनल पे होता है, रेटिनल, ये एक रेटिना पे होते हैं, रेटिनल पार्ट होता है। और पार्ट ऑफ आई, ये किसका पार्ट है? आई का पार्ट है। उसके बाद में the stomach secrete gastric juice, stomach के द्वारा किसका सिक्रेशन होता है? गैस्ट्रिक जूस का, गैस्ट्रिक जूस का सिक्रेशन होता है स्टोमक के द्वारा। The kidney is the shape, kidney का जो शेप की बात बारे में बात करें तो एक किडनी बीन शेप की होती है, ठीक है ना। किडनी किस शेप की होती है? बीन शेप की, इस प्रकार से ये किडनी का शेप होता है। उसके बाद में sclera is situated in eye, है ना। आई का स्क्लेरा कहां पे होता है? आई का पार्ट होता है, आई की पार्ट होते हैं। मैंने बच्चों आई के बारे में बताया था कि आई की जो तीन लेयर होती है, जो आउटर लेयर, मिडल लेयर और इनर लेयर, जिसके अंदर आपको ध्यान रखना है कि कौन सी कहां पे लेयर होती है। उसके बाद में fertilization occur in the, fertilization कहां पे होता है? फेलोपियन ट्यूब में। कहां पे होता है? फेलोपियन ट्यूब। फर्टिलाइजेशन कहां पे होता है? फेलोपियन ट्यूब पे होता है। The endocrine gland secrete, endocrine gland है वो क्या सिक्रेट करती है? वो हार्मोन सिक्रेट करती है। क्या सिक्रेट करती है? हार्मोन सिक्रेट करती है। Biceps muscles is found in the arm, भुजाओं में होती है, बाइसेप मसल्स होती है वो कहां पे होती है? आर्म, भुजाओं पर। उसके बाद में the suprarenal gland is an, सुप्रारीनल ग्लैंड होती है वो is an कहां होती है? एंड उसको क्या बोलते हैं? एंडोक्राइन ग्लैंड, एंडोक्राइन ग्लैंड के नाम से जाना जाता है, एंडोक्राइन ग्लैंड। उसके बाद में बात करते हैं, a reaction of the blood is slightly alkaline, slightly alkaline, alkaline होती है, ये इनकी रिएक्शन होती है। तो इस प्रकार से बच्चों फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में आपको कंप्लीट करवा दिया। नेक्स्ट बात करते हैं, देखो जब आपको पूरा एक बेसिक तरीके से संपूर्ण रूप से पढ़ा हुआ है, ऐसी कंडीशन के अंदर आपके कोई क्वेश्चन गलत होंगे ही नहीं। क्यों गलत होंगे? पूरा पूरा पैटर्न आपको समझ में आया हुआ है। आपने पूरे इस मान लीजिए ये ट्रू एंड फॉल्स के बारे में आपने 300-400 क्वेश्चन मिलाए हुए हैं जो मेरे पीडीएफ के अंदर है, उस मिलाए हुए क्वेश्चन को आपको क्वेश्चन कहीं से भी उठा करके दे देगा, कहां से दिक्कत होगा? कहीं दिक्कत नहीं होगा। बस आपको 15 से 20 मिनट लगेगा जो छोटे मोटे क्वेश्चन करने में, और उसके बाद में लंबे लंबे लिखते रहो, समरी है, लॉन्ग क्वेश्चन है, वो लिखते रहो, क्या दिक्कत है। तो इस प्रकार से बच्चों इसको ध्यान में रखें, अच्छे से प्रैक्टिस कर लें। अब नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5। अब क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर लिखा हुआ है मैच द फॉलोइंग, जिसके अंदर 15 क्वेश्चन है बच्चों, 15 क्वेश्चन है। मिलान करते हैं, मैं थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा मेरे को, हाँ, column A to column B के मिलान करना है, ठीक। अब देखिएगा जो वर्टिब्रा है, इसको वर्टिब्रा, वर्टिब्रल है, यहां पे इसमें किसमें आएगा? वर्टिब्रा एक इरेगुलर बोन है बच्चों, तो पहले का क्या रहेगा? सी रहेगा। Vertebral is a irregular bone. उसके बाद में बाइल है, तो बाइल के अंदर आपका राइट होगा, बाइल के अंदर राइट होगा लीवर, ओ, इसका ओ राइट होगा। टंग है, टंग के अंदर इस इधर राइट होगा एम, टेस्ट बड्स, इसके अंदर एम होगा। उसके बाद में है ऑप्टिक नर्व है, ऑप्टिक नर्व ए विजन, इसका ए होगा। हिप जॉइंट है, hip joint ball and socket type का जॉइंट, इसका बी है। उसके बाद में ब्रेडिकार्डिया, स्लो हार्ट रेट, इसका आंसर होगा डी। पल्मोनरी वेन जिसके अंदर ऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा, इसके अंदर इसका आंसर होगा जे।
उसके बाद में एब्सॉर्प्शन ऑफ फूड, फूड का एब्जॉर्प्शन कहां होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, इसका आंसर होगा ई। उसके बाद में एल्बो है, एल्बो क्या है? एल्बो हिंज जॉइंट है, एफ। एल्बो है हिंज जॉइंट। मायोमेट्रियम यूट्रस है, उसकी लेयर है जी, इसका क्या हो गया? जी। उसके बाद में फेलोपियन ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब और इसको एच, ओवम एच। उसके बाद में semi circular canal, semi circular canal, इसका राइट होगा आई, संतुलन करने के लिए। उसके बाद में अपेंडिक्स वाला पार्ट होता है, अपेंडिक्स जिसके अंदर राइट इलियक फोसा के। उसके बाद में पेनक्रियास, पेनक्रियास के अंदर डायबिटीज एल। उसके बाद में माइटोकॉन्ड्रिया, अब लास्ट में माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर क्या बच गया? सेल, है ना, ये क्या है? सेल है, एन। तो इस प्रकार से आपको याद करना है, इस प्रकार से बच्चों आपको लिखना है। अब इसमें लिखने में कितना टाइम लगा? कुछ भी टाइम नहीं लगा। यदि आपके पास में प्रैक्टिस है, यदि आपके पास में प्रैक्टिस है, आप अच्छे से कर सकते हैं। इसको मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूं क्योंकि इसके अंदर आपको छोटा छोटा दिख रहा होगा, ठीक है। एक बार इसको आप कर लें, मैं वापस बोलूंगा, इसका आंसर बोलूंगा, आप एक बार लिख लेना। देखो बच्चों, हमेशा ध्यान रखिएगा, प्रैक्टिस ऐसा करें कि आपको एग्जाम के अंदर एक तो टेंशन नहीं हो, एक टेंशन नहीं हो और बिना टेंशन से आप लिख पाओगे। देखिएगा, सबसे पहले बात करें, वर्टिब्रा है, इरेगुलर बोन है, बाइल का सिक्रेशन लीवर के द्वारा होता है, टंग है, टंग पे टेस्ट बड्स होते हैं, जीभ के पे कौन से होते हैं? टेस्ट बड्स होते हैं। तो इसका तीसरे का टेस्ट बड्स कहां है? हाँ, एम टेस्ट बड रहेगा टंग पे।
ज्ञान, स्वाद का ज्ञान। ऑप्टिक नर्व है, विजन का काम करवाती है। हिप जॉइंट है, बॉल एंड सॉकेट टाइप का जॉइंट है। ब्रेडिकार्डिया है, स्लो हार्ट रेट होगा। पल्मोनरी वेन है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड मिल होता है। Absorption of food small intestine से होता है। एल्बो जॉइंट, जिसके अंदर एल्बो जॉइंट, एल्बो जॉइंट के अंदर क्या था, एल्बो है वो हिंज जॉइंट है। मायोमेट्रियम यूट्रस की लेयर है। फेलोपियन ट्यूब, ओवम, उसके बाद में सेमी सर्कुलर कैनाल जिसके अंदर बैलेंस बनाना, appendix, right iliac fossa, pancreas, insulin जिसमें डायबिटीज रहेगा, मायोकार्डियम सॉरी माइट्रोकॉन्ड्री माइट्रोकॉन्ड्रियम सेल, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है। अब देखिएगा ये करने में कितना टाइम लगता है, पंद्रह को पंद्रह पॉइंट है और जिसके अंदर मेरे हिसाब से पांच मिनट लगता है यदि आराम से करोगे तो। तो उसके बाद में दूसरा जो एग्जाम का पैटर्न है फिल इन द ब्लैंक्स, इसके अंदर इसमें भी दस बारह पॉइंट है, तो इसमें भी ज्यादा टाइम नहीं लगता है। नेक्स्ट जो ट्रू एंड फॉल्स के बारे में है, इसमें भी दस पॉइंट है, तो इसमें भी ज्यादा टाइम नहीं लगता है। और उसके बाद में जो लॉन्ग क्वेश्चन है उसको आराम से धीरे धीरे करना है। तो एग्जाम के अंदर मेरा जो राय है उसके अंदर आपको ये देखना है कि पहले जितने 20 से 30 क्वेश्चन जो वन वे लाइन के आते हैं उसको आप पहले सॉल्व कर लें और उसके बाद में दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व करें। ठीक है बच्चों, आज इतना ही, धन्यवाद।